हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के, आपके और हमारे अपने चैनल में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना, एंड तक देखना है और एंड तक देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी अच्छी ट्रिक्स आज मैं बताऊंगा। दोस्तों जैसा कि आप समझ गए होंगे थंबनेल देख के आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, comment करके बताइएगा कैसी लगी ये वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और बेल आइकन को दबा देना सब्सक्राइब करने के बाद। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपके मोबाइल में ऐसी बहुत सारी सेटिंग्स हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते। मेरी बात लिख के लीजिए, लिख के ले लीजिए, आप एक परसेंट भी सेटिंग्स नहीं जानते हैं। आप क्या, मैं क्या या कोई भी पूरी तरीके से सेटिंग्स को नहीं जानता। ये अपने आप में एक तरीके से यूनिवर्स है एंड्रॉयड की सेटिंग्स। तो मैं आपको उन, उस यूनिवर्स में कुछ छोटा सा पहलू आज बताने वाला हूँ। ओके दोस्तों, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको आपकी सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद एडिशनल सेटिंग में आ सकते हैं, इनडायरेक्टली आपको आना है एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में। ओके दोस्तों, क्योंकि ये जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ ये आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में ही मिलेगी, जिसके बारे में ऑलरेडी आपको काफ़ी वीडियोस बना के बता चुका हूँ। लेकिन आज की जो वीडियो है उसमें कुछ डिफरेंट सेटिंग होगी। आपको सर्च करने लेना है आपकी सेटिंग में एक्सेसिबिलिटी सेटिंग ऑब्वियसली हो गया एंड्रॉयड में। ओके दोस्तों, तो आपको ये ढूंढ लेना है। अगर आप आईफोन से हैं तो आईफोन में भी आपको ये सेटिंग मिल जाएगी। हो सकता है मे बी किसी अलग नेम से हो, लेकिन ये सेटिंग हर फ़ोन में होती है। ये सेटिंग बनाई जाती है कुछ फिज़िकली चैलेंज लोगों के लिए, कह सकते हैं जिनको कम दिखाई देता है, कम सुनाई देता है, उन सब लोगों के लिए। ओके दोस्तों, तो उनमें से एक सेटिंग है जिसे बोलते हैं Talkback. Talkback के बारे में हो सकता है माइट भी आपने सुना हो और हो सकता है नहीं सुना हो। मैं बताऊंगा ये सेटिंग का काम क्या है और कैसे इसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप ये पूछ लेता है Talkback की सेटिंग ऑन करने के लिए, एक्सेसिबिलिटी ऑन करने के लिए। ओके दोस्तों, और ये पूछता है वाटर मार्क आपको चाहिए कि नहीं। मैं इसे चलिए ऑन कर लेता हूँ और जैसे ही ऑन कर लेता हूँ दोस्तों, अब ये मेरा फ़ोन चालू हो चुका है।
Talkback on.
अब ये मुझे इंस्ट्रक्शन देता है, इंस्ट्रक्शन।
Talkback. Ringtone volume set to 100%. Media volume controls shown.
चलिए दोस्तों, इस
Swipe up to dismiss. Volume controls hidden. Music volume set to 0%.
देखिए दोस्तों, अब ये आपको एक एक इंस्ट्रक्शन देगा, यानी कि जो जो चीज़ें आपके मोबाइल में होंगी उस चीज़ से रिलेटेड आपको ये बोल के बताएगा। ओके दोस्तों, Talkback का काम यही होता है। जो भी आप टच करेंगे एक्सेसिबिलिटी में और यहाँ पे वो सारी चीज़ें ये बताएगा। ये सिर्फ ज़्यादातर उन लोगों के लिए जिनको अच्छे तरीके से दिखाई नहीं देता, कम दिखाई देता है।
जैसे ही आप स्क्रीन पे टच करेंगे तो आप किसी गलत जगह पर टच ना करें फ़ोन की स्क्रीन पर, इसीलिए ये पहले आपको इंस्ट्रक्शन देता है कि आपने यहाँ पे टच किया है। ओके दोस्तों, मैं आपको धीरे-धीरे इसके बारे में बताऊंगा। ये सेटिंग चालू हो चुकी है। यहाँ पे TalkBack का वाटरमार्क आता है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने हटा दिया है। इनकेस अगर आपको चाहिए तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। अब मैं जैसे ही दोस्तों किसी बटन पे क्लिक करूँगा तो ये मुझे इंस्ट्रक्शन देगा।
System launcher. Current time 5:57. Double tap to enter clock app.
देखा दोस्तों, जैसे ही मैंने कुछ किया अब ये मुझसे बोल रहा है, यहाँ पे देखिए एक ग्रीन कलर का रेक्टेंगल आ रहा है, तो ये यहाँ पे क्लिक हो चुका है।
Double tap to activate.
अब मैं चाहूँ तो इसे खोल सकता हूँ, मुझे इसके लिए डबल टैप करना होगा जैसा इसने इंस्ट्रक्शन दिया है। इन केस आपको अच्छी तरीके से दिखाई नहीं देता तो आप स्क्रीन पे कहीं भी टच कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक काम करते सेटिंग पे टच कर देता हूँ तो ये मुझे बताएगा कि आपने सेटिंग पे टच किया है, लेकिन ये उस सेटिंग को खोलेगा नहीं। उस सेटिंग को खोलने के लिए ये आपको बोलेगा आपको स्क्रीन पे डबल टैप करना है कहीं पर भी।
Settings.
Setting
Selected. Settings.
देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये सारी चीज़ों को करके बताता है, जो कि काफ़ी amazing फीचर है। एडिशनल सेटिंग पे जाना है आपको।
Additional settings.
देखिए दोस्तों, अब बैक बटन के लिए अभी अगर आपको करना है तो डबल टैप क्लिक करना है, तो ये सारी चीज़ों को ये इंस्ट्रक्शन करके बताएगा।
Back button. Double tap to activate.
अब चलिए हम एक्सेसिबिलिटी पे जाते हैं,
Accessibility. Back button. Double tap to activate.
दोबारा जाएं। ओके दोस्तों,
Talkback. Back button. Double tap to activate.
तो इस तरीके से ये पूरा काम करता है और ये आपको बताता है। यहाँ पे जाके आप वाटरमार्क भी चालू कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो बहुत amazing है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों,
System launcher. Current time 5:58. Double tap to enter clock app.
तो यहाँ पे अगर आपको किसी भी डबल टैप टू एक्टिवेट करने के लिए आप डबल टैप क्लिक करेंगे और ये खुल जाएगा।
Double tap to activate.
ओके दोस्तों, चलिए अभी हम वो नहीं करते हैं। सेटिंग पे क्लिक करना है तो सेटिंग पे कर सकते हैं।
Settings. Selected. Settings.
ओके दोस्तों, जहाँ जहाँ आप करते जाएंगे ये उसके बारे में बता जाए बताता जाएगा कि आपने यहाँ पे क्लिक किया है और आप बैक जा सकते हैं। बैक जाने के लिए डबल टैप करना है, तो अलग-अलग तरीके से इसकी सेटिंग होती है। और ये वाटर मार्क भी आ चुका है क्योंकि हम वाटर मार्क चालू कर चुके हैं। ओके दोस्तों, तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, मतलब थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है आपके मोबाइल में, हालांकि पूरा काम इसका एक ही है। जो थोड़े जिनको अच्छी तरीके से दिखाई नहीं देता उन लोगों को अच्छी सुविधा प्रोवाइड कराना। ओके दोस्तों, दोस्तों यूएसए में बहुत सारी ए, ए, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इसके रिगार्डिंग काम कर रही हैं ताकि जिन लोगों को अच्छी तरीके से दिखाई या सुनाई नहीं देता उनके लिए और एक्सेसिबिलिटी में थोड़ा तरक्की कर सकें। तो इससे रिगार्डिंग बहुत सारा काम हो रहा है। तो आप इस चीज़ का, अगर आप भी इस चीज़ से जूझ रहे हैं तो आप इस चीज़ का एडवांटेज ले सकते हैं। ओके दोस्तों, इनकेस आपको अच्छे से दिखाई नहीं देता तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको अच्छे से दिखाई देता फिर भी आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो you can use this. Okay दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा इस चीज़ का क्या एडवांटेज है। इसके बारे में मैंने सर्च किया है, बहुत ज़्यादा लोग नहीं बताते हैं, तो इसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी था। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।